दोस्तो आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Zoom Cloud Meeting App के बारे में और अगर आप एक student हो या teacher हो तो आप चाहो तो video conferencing के थूरू पढ़ा सकते हो या पढ़ भी सकते हो साथ ही साथ अगर आप एक business worker हो तो आप अपने कलिक के साथ भी video conferencing कर सकते हैं up to 100 people का यहाँ पर support मिलता है free of cost है और मैं आपको अच्छे से tutorial देने वाला हूँ कि आपको meeting initiate कैसे करना होता है join कैसे करना होता है क्योंकि हमारे पस दोस्तों total 2 smartphone है तो यहाँ पर मैं आपको और भी अच्छे से explain कर पाऊँगा यहाँ पर आपको live example भी दिखाऊंगा कि कैसे connect किया जाता है या फिर meeting कैसे schedule किया जाता है तो आप इस video को पूरा देखिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिएगा अपने teacher के साथ share कीजिएगा वीडियो अच्छा लगेगा तो like कीजिएगा और channel पर होगे तो subscribe करके bell notification भी प्रेस जरूर कीजिएगा तो सबसे पहले आपको search कर लेना है zoom cloud meetings और यह दोस्तों आपको लगभग 28MB का app मिलता है इसे आपको simply install कर लेना है install हो जाने के बाद यहाँ पर आपको open पे click करना है और उसके बाद कुछ इस तरीके का join meeting पे click करके directly join कर सकते है बढ़ आप मेंसे कई लोग होंगे जो की teacher होंगे या फिर अगर आप खुद से initiate करना चाहते है meeting तो उसके लिए आपको sign up करना पड़ेगा पहली दफा या फिर दोस्तों अगर आप directly चाहते हैं अपने google के through sign in करना तो वो भी आप यहाँ पर से कर सकते है जो की सबसे जादा अच्छा option रहेगा तो आप sign in पे click करते हैं और उसके बाद यहाँ पर अगर आप google पे click करोगे तो जो भी आपका id है google id यानि की Gmail id होता है वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा और उसको simply आप select कर सकते हैं जो की कुछ इस तरीके का आपको देखने को मिलता है और यहाँ पर जैसे ही आप select करते हैं यह आप से पूछेगा कि क्या आप agree करते हैं तो अगर आप इस पे click कर देते हैं तो यह आपका account directly आपके google के through create हो जाएगा आपको बहुत ही गम समय लगेगा और बहुत ही आसानी से यह चीज हो जाएगा अब एक बार जब यह app खुल जाता है तो यहाँ पर आपको बहुत सारे options मिलते हैं सबसे पहले तो search का option मिलेगा इसके बाद यहाँ पर एक new meeting option मिलता है जहां से आपको new meeting create करने का option मिल जाएगा join के button पर आप click करोगे तो जैसा कि आपको starting में मैंने दिखाया था आपको join का option मिल जाता है यहाँ पर दोस्तों अगर आप schedule करना चाहते हैं कोई वे meeting को अगर आप किसी दिन के बात करना चाहते हैं calendar में save करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको यह सारी चीज़ देखने को मिल जाते हैं time यह सब सब कुछ आप set कर सकते है password आप अपने इस आप सेट कर सकते है और host video on क्या चीज़ आपको करना है वो सब आप यहाँ पर से टिक करके calendar में add यह सब करके आप सारी चीज़ों को यहाँ पर से perform कर सकते है तो इस तरीके से यह meeting schedule हो जाएगा इसके अलावा अगर आपको screen share करना है यानि कि आपके smartphone के या फिर अगर आप अपने laptop desktop कहीं पर भी use कर रहे हैं तो screen share अगर आप करोगे तो आपके जो भी powerpoint presentation यह सब होंगे वो share होंगे आपके students के साथ या फिर आपके click के साथ और यहाँ पर भी आपको एक key डालना होगा जो कि लोग यहाँ पर input करेंगे तो आपके smartphone के screen या फिर laptop के screen को देख पाएंगे फिलाल के लिए हम यहाँ पर new meeting के बारे में आपको बताएंगे उसके लिए थोड़ा सा wait कर लीजिए और add contact पर अगर आप click करते हैं पहली दफ़ा तो यहाँ पर आपको option पूछा जाएगा कि क्या आप email ID के थुरू contact add करना चाहते हैं या फिर phone के थुरू तो अगर आप phone number के थुरू करोगे तो आपको अपना ID देखने को मिल जाएगा और इस ID को अगर आप share करोगे तो आपका meeting स्टार्ट हो जाएगा मैं आपको थोड़े देर के बात करके दिखाऊँगा इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको नीचे के तरफ मिल जाता है और जो भी chat ये सब होता है जो भी आप meeting ये सब करते हैं वो सारे चीज यहाँ पर आप देख पाऊगे अब यहाँ पर demo के लिए मैं आपको एक normal सा meeting क्रियेट करके दिखाता हूँ तो पहली दफ़ा meeting क्रियेट करने के लिए आपको new meeting पे click करना होगा यहाँ पर आप देख सकते हैं वीडियो on आप रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं और यह जो personal meeting ID है इसे अगर आप on करके रखोगे तो जो भी बंदे हैं वो अगर ये meeting ID डालेंगे तो आपके meeting के साथ वो add हो जाएंगे तो यहाँ पर हम start up meeting पे click कर देते हैं और जैसे ही आप start up meeting पे click करते हैं थोड़ा सा ये time लगागा कुछ processing होगा और पहली दफ़ा अगर आप इसे use करोगे तो यह आपके permission लेगा आपके microphone का, camera का और storage का तो यहाँ पर हम got it कर लेते हैं allow कर देते हैं, एक बर और allow कर देते हैं तो आप देख सकते हैं हमारा camera यहाँ पर से on हो चुका है जो कि आपको देखनी को मिलता है अब आईए मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से हम दूसरे smartphone में connect कर सकते हैं और वीडियो call के through conferencing कर सकते हैं तो यहाँ पर दोस्तों आपको जो 711 करके देखने को मिल रहा है जहाँ पर lock का option मिल रहा है यहाँ आपका meeting ID जो कि यहाँ पर मैंने input कर लिया है और simply आपको यहाँ पर join a meeting पे click करना है जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पर meeting पे click करोगे जो कि आपके teacher या पर आपके boss प्रोवाइट करेंगे और उसके बाद simply आपको okay पे click कर देना है तो यहाँ पर आप देख पाईएगा कि आपका meeting प्रिपेर हो रहा है थोड़ा सा आपको time लगाएगा दोस्तों और यहाँ पर हम allow कर ले रहे हैं हमारा जो भी information है अब इसके बाद दोस्तों एक example के form में मैं आपको बताता हूँ यह है माल या जाए teacher का smartphone और यह है student का smartphone तो student के smartphone में यहाँ पर आपको कुछ options मिलते हैं अगर यह बंदा join with video पे click कर देता है तो जो भी हमारा teacher होंगे वो आपके जो भी student है उनके सारे चीज़ों को देख पाऊगे जो कि यहाँ पर मैं आपको थोड़े दिर में करके दिखाता हूँ आप देख सकते हैं यह connect हो चुका है और audio को भी record करने का option देखने को मिल रहा है हाला कि यहाँ पर since दोनों screen सेम है इसलिए आपको side से पता नहीं चल रहा होगा मैं आपको दिखा देता हूँ तो आप देख सकते हैं student जो भी यहाँ पर दिखाएगा वो teacher यहाँ पर आसानी से देख पाएगा यही पर अगर हम बात करते हैं student के smartphone के बारे में तो आप देख सकते हैं teacher जो भी यहाँ पर दिखाएगा वो student को देखने को मिलेगा यानि कि अगर आप देख पा रहे हैं मैं इस तरीके से दिखा रहा हूँ तो इस तरीके से अगर teacher वहाँ पर होगा तो student हर एक चीज को देख पाएगा यहाँ पर आप देख पाएगा कि जो student है उसके यहाँ पर drop down पर नीचे के तरप आपको तीन अलग-अलग dots देखने को मिलते हैं तो इस तरीके से अगर आप slide करते हो तो यहाँ पर दो बंदों को यहाँ पर आपको सगल देखने को मिलता है हाला कि मेरा ही नाम है बट फिर भी आप देख सकते यह वाला positioning उधर है तो आपको यहाँ पर से अच्छे से पता चल रहा होगा इस तरीके से करने पर single दिखेगा और यहीं पर अगर करेंगे तो यहाँ पर tap to speak भी आप कर सकते हैं हाला कि हमारा फिलाल के लिए जो microphone है वो muted है बट फिर भी अगर आप कुछ पूछना चाहते है अपने teacher से in between तो आप यहाँ पर से click करके पूछ सकते हैं अब बाकी के जो demonstration है उसके लिए मैं यहाँ पर आपको अच्छे से explain करता हूँ माली आज़ा यह teacher का smartphone है तो teacher चाहे तो काफी कुछ यहाँ पर perform कर सकता है एक बार वो tap करेगा और उसके बाद इस तरीके से वो sliding करेगा तो यहाँ पर भी उनको सारी details देखने को मिल जाएंग लोग रहेंगे तो ज्यादा options आपको मिल जाएंगे तो आपको उसके लिए घबराने की जुरत नहीं है उसके बाद एक बार आप tap करते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ options और देखने को मिलते हैं जैसे कि mute कर सकते हैं अगर आपको कहीं जाना है तो आप अपने वीडियो को stop कर सकते हैं यहीं पर अगर आपको in between किसी एक student को add करना आप भूल गये थे तो यहाँ पर आप participant पर click कर सकते हैं और invite पर आपको options मिल जाएंगे आप चाहो तो उस थरीके से यहाँ पर invite कर सकते हैं और जैसे student को link मिलेगा वो student यहाँ पर click करता है और यहाँ पर zoom पर select करेगा अपने teacher को और यहाँ पर से teacher भी चाहेगा तो देख पाएगा आप देख सकते हैं फिलाल के लिए यह केवल जो student है वो यहाँ पर आ गया जो कि आपके सामने है तो इस तरीके से यह चीज काम करता है और उसके बाद यहाँ पर से चाहेगा teacher तो आपको फिर से दुबारा से पढ़ा सकता है और इस तरीके से कही ना कहीं सारे options काम करते हैं जो कि आप देखसकते हैं साधी साथ यहाँ पर से chat कर सकते हैं mute कर सकते हैं और जितने students होंगे हर एक लोगों के यहाँ पर आपको info देखने को मिलेंगे आप यहाँ पर से in between chat भी चैट भी कर सकते हैं और details भी देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप देख सकते हैं, यह सारे चीजों को आप try कर सकते हैं, थोड़ा सा advance है, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, यहीं पर कई दफ़ा ऐसा होगा कि teacher चाहेगा कि हम अपने camera को पीछे वाला on करके दिखाएं, तो यहाँ पर आप back वाला camera को on करोगे, तो आपका जो भी पीछे का camera होगा, वो activate हो जाएगा, यहाँ पर मैं आपको करके दिखा देता हूँ, तो आप देख सकते हैं, पीछे का camera यहाँ पर activate हो गया है, तो जो भी student होगा, वो आपके back camera के through जो भी videos आप दिखाऊगे, वो यहाँ पर से देख पाएगा, अब यहाँ पर गलती से अगर आप back कर देते हैं, जो कि मैं यहाँ पर आपको करके दिखाता हूँ, तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके का interface आजाएगा, तो यहाँ पर आप back to meeting करोगे, तो again यह चीज on हो जाएगा, जो कि आप देख सकते हैं, और tap करोगे, तो कुछ इस तरीके से आपको देखने को मिलता है, अब यहाँ पर से जो सबसे जादा important चीज है, वो है share, यहाँ पर अगर आप click करोगे, तो आपको हर एक चीज share करने का option मिलेगा, photo, document, इसके अलावा आपको बहुत सारी चीज देखने को मिलते हैं, जो सबसे जादा important चीज है, वो है screen and share whiteboard, तो यहाँ पर सबसे पहले share whiteboard का बात करते हैं, तो जैसे ही आप share whiteboard करोगे, यहाँ पर से जो चीज भी आप लिखोगे, कुछ इस तरीके से यहाँ पर आपको tap करना होगा, जो भी आप लिखोगे, यहाँ पर आपके student के smartphone में यह चीज देखने को मिलेगा, जो कि यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, तो यहाँ पर से जो भी आप लिखते हैं, A, B, जो भी आप लिखोगे, आपके student थोड़ी देर के बाद वो चीज देख पाएंगे, तो यह भी काफी अच्छी बात है, और यही पर से अगर आपको इससे stop करना है, तो यहाँ पर से आ आपको option मिलता है, इस पर आप tap कीजिएगा, और उसके बाद start knob पे आप click करोगे, तो आपके smartphone का जो भी होगा details मतलब यहाँ पर से आपको allow यह सब करना पड़ेगा, और उसके बाद आपको back चले जाना है, तो यहाँ पर आप देख पाओगे कि आपका smartphone का screen है, वो यहाँ पर से share हो रहा है, यानि कि जो भी आप यहाँ पर से करोगे, आपके जो भी student होगे, वो यह सारे चीजों को देख पाएंगे, जो की अच्छी बात है, तो यहाँ पर से अगर आप मालियाजे फिलाल के लिए बात करते हैं, कोई भी app को open करते हैं, तो यहाँ पर आप देख स सकते हैं, और यहाँ पर से कोई भी student यह सब चीज नहीं कर पाएगा, केवल यह जो host होंगे, वही यह सारे चीजों को कर पाएंगे, यानि कि student सब कुछ देख सकता है, बढ़ teacher चाहेगा, तो हर एक चीज कर सकता है, जो कि आपको इस example के थुरू समझ में आ रहा होगा, अब यही पर student को कई दफा doubt भी आता है, तो वो more पर click करके अपना hand को raise कर सकता है, तो यहाँ पर आप देखिएगा, कि teacher को कैसा यह information मिलेगा, आप देख सकते हैं, जो भी नाम होगा student का, वो यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएगा, और यह hand raise करता हुआ भी आपको देखने क मिलता है, तो इस वीडियो में दोस्तों मैंने आपको zoom app के बारे में सारा जानकारी दे दिया, I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगाओगा, तो वीडियो को like कीजेगा, हमारे चैनल को visit कीजेगा, यहाँ पर आपको बहुत सारे informative वीडियो मिलते रहते हैं, साथी साथ वीड झाल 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 झाल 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 झाल